हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक essay डिस्कस करने वाले हैं और essay का टॉपिक है एन ideal student. ये वीडियो जो लोग Spoken English सीखना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनकी क्लासेस में टेन मार्क्स का essay आता है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। The future of a country depends on students and scholar. एक देश का भविष्य उसके विद्यार्थियों और विद्वानों के ऊपर निर्भर होता है। Students life is life of preparation. It is the training for practical duties of manhood. विद्यार्थियों का जो जीवन होता है वो तैयारी होता है और साथ ही साथ ये एक अध्यापन कार्य होता है जिसमें वो इंसानियत के सारे कर्तव्य समझता है। A student should be very careful. एक विद्यार्थी को बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए। The first duty of the ideal student is to keep his body healthy and active. जो पहली ड्यूटी होती है एक स्टूडेंट की वो ये होती है कि उसे अपने शरीर को स्वस्थ और एक्टिव रखना होता है। A sound mind lives in a sound body. एक स्वस्थ दिमाग में ही स्वस्थ शरीर रहता है या स्वस्थ शरीर में ही एक स्वस्थ दिमाग रहता है। For that he should take a keen interest in games and sports. इसके लिए उसे गेम्स और स्पोर्ट्स में अर्थात खेल कूद में बहुत अच्छा इंटरेस्ट लेना चाहिए। He should also take physical exercise because games and sports build our health. उसको फिजिकल एक्सरसाइज मतलब शारीरिक जो व्यायाम होते हैं उनमें भी पार्ट लेना चाहिए क्योंकि जो खेल कूद होते हैं उससे ही हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है। An ideal student is never careless about his health. एक आदर्श जो विद्यार्थी होता है वो अपने स्वास्थ्य के लिए कभी भी लापरवाह नहीं होता। An ideal student should devote a greater part of his time to his studies. एक आदर्श विद्यार्थी को अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय पढ़ाई में भी देना चाहिए। He should play while he play and work. जब वो खेल रहा होता है उसे खेलना ही चाहिए। रीड करते हैं। He should also take physical exercise because games and sports build our health. An ideal student is never careless about his health. An ideal student should devote a greater part of his time to his studies. He should play while he play. He should play while he play and work while he works. और जब वो काम करता है तब उसे काम ही करना चाहिए। An ideal student has a deep love for books. एक आदर्श विद्यार्थी में किताबों के प्रति बहुत ही ज़्यादा प्यार होता है, गहरा प्यार होता है। And goes to the library for knowledge and wisdom. और वो लाइब्रेरी में, पुस्तकालय में विद्या तथा बुद्धि पाने के लिए जाता है। Such a student lives in a world of books.
इस तरह के विद्यार्थी किताबों की दुनिया में ही रहते हैं। An ideal student always tries to be a man of character. एक आदर्श जो स्टूडेंट होता है वो एक चरित्रवान इंसान होता है, चरित्रवान आदमी होता है। The end of all knowledge must be the, जो उसकी समस्त नॉलेज अर्थात ज्ञान, जो उसके समस्त ज्ञान का अंत होता है वो क्या होना चाहिए? The end of all knowledge must be the building up of character. A good student, जो उसकी नॉलेज का अंत होता है वो यही होता है कि उसका जो कैरेक्टर है, चरित्र है, वो अच्छा बने। एक गुड स्टूडेंट वो एक अच्छा स्टूडेंट बने। He should try to form his moral character, obedience of parents, respect for teachers, sympathy for the poor, love for all. उसको अपने कैरेक्टर में क्या लेना चाहिए? अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करना चाहिए, टीचर्स का आदर करना चाहिए और गरीबों के प्रति संवेदना होनी चाहिए, लव फॉर ऑल, सबके लिए प्रेम होना चाहिए। All these are his chief moral characteristics. ये सभी उसकी सबसे बड़ी नैतिक चरित्र, चारित्रिक गुण होते हैं। He must have wisdom, sweetness of temper and courage. उसके अंदर बुद्धिमत्ता होनी चाहिए, अपना जो टेम्पर है वो स्वीट होना चाहिए, मीठा होना चाहिए, एंड करेज, और उसके अंदर साहस भी होना चाहिए। An ideal student must have a sense of social service. एक आदर्श विद्यार्थी में जो सामाजिक सर्विस है, सामाजिक सेवा है, उसका भी गुण होना चाहिए। He is a servant to humanity. वो मानवता के लिए एक सर्वेंट है, सेवक है। He has no selfishness and narrowness. उसके अंदर ना तो स्वार्थपरता होती है और ना ही पिछड़ापन होता है। He spreads the light of education. वो जो ज्ञान होता है वो ज्ञान की रोशनी को जलाता है, फैलाता है। Where there is no school of education, जहां पर कोई भी स्कूल नहीं होता वह वहां पर ज्ञान का दीप जलाता है या ज्ञान की रोशनी फैलाता है। At the time of natural disaster he raises fund and tries to feed the hungry people. Natural disaster मतलब प्राकृतिक आपदा। प्राकृतिक आपदा के समय वो फंड इकट्ठा करता है और साथ ही साथ भूखे लोगों को भोजन भी कराता है। In free India students are the hope of future. Azad Bharat में जो स्टूडेंट हैं, जो विद्यार्थी हैं, वो भविष्य की आशा हैं। Student can help us in achieving social freedom. जो विद्यार्थी हैं वो हमें सामाजिक स्वतंत्रता देने में मदद कर सकते हैं, सहायता कर सकते हैं। An ideal student this develops in himself. इस तरह से जो आदर्श स्टूडेंट होता है वो अपने में क्या-क्या डेवलप करता है? That is every intellectual and moral quality.
जो भी जितनी भी बुद्धिमान से तथा नैतिक गुण होते हैं, बुद्धि के तथा नैतिक गुण होते हैं, वो सभी अपने अंदर डेवलप करता है। He tries to strengthen himself physically, emotionally and mentally. वो अपने आप को शारीरिक, भावनात्मक तथा बौद्धिक रूप से ताकतवर बनाने की कोशिश करता है। He tries to strengthen himself physically, emotionally and mentally.
I hope an ideal student के ऊपर essay लिखने में आपको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिली होगी। साथ ही साथ जो स्टूडेंट Spoken English के लिए हमारी वीडियोस देखते हैं उनके लिए भी नए नए सेंटेंसेस सीखने को मिले होंगे। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक तथा शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए।